वेल्कम टू सरजीर भाई गुरू चैनल में आप सभी का सौगत है आज का जो वीडियो का टॉपिक है मेरे पास आया है हीरो कमपनी का सीडी डॉन बाइक और इसका इंजिन का साउंड बहुत ही खड़ाब था और मैंने इंजिन खोला है दिखिया तो पूरे इंजिन को मैंने और आपन कर लिया है तो गाइस अगर आप लोग जब भी खोले तो क्या क्या पार समलों को ज्यादा से ज्यादा गौर करना पड़ेगा और जिसमें यहां क्या लोग इंजिन बहुतर से वांदर पॉफॉमस दे और जिसमें जादा दिन जाए आज आप लोग बताऊंगा त में बेरिंग कंट केस्ट किट मेंद सफसे पहले हम लेद गए थे और लेत्म में जाके दो बैंग मैंने चंज गिया और डॉट लगाया अब यहां हेड में आते हैं हेड के अंदर दो हम लोग को एक जर्स भाल और इंटेक्स भाल्प होता है वह मैंने निव लाइव लगाया और इसके अंदर गाइड खराप हो गया था और गाइड भी चेंज किया तो ग्रैंडिंग मैंने कर लिया है और जैसे कि हाल्म देखरी two 해야id को फीट कर लिया है तो हमलोग का पहले स्टेव होता है वह में जब हम लोग इंजन करे सबसे हम लोग कोिया हम 더 है तो हैने लोग हम लोग को बनाना पड़ता है तो हैड में आप लोग inheritance देरा पड़ता है बार्था चíamosकरक देना पड़ता है वहां का किट होता है जरूरा दालेंगे टाइमिंग चेन पूरा सेट डालेंगे इसमें हम लोग को देखने को मिलेगा पिस्टों निंग पूरा लूट प lens है और यहां हम लोग व्लोग केट है तोचलिए यह सेफ मिल फिटिंग करेंगे तो काईश अगर आप जैसे के देखना चाते हो गियार बोक्स के बिनियम अगर आप लोग पनट रहा है सब है चेंज करेंगा देभे का और र송स में खरचा कितना यालाश्ट में आप लोग को बताऊंगा जिसमें कितना खरचा ayएगा वह अप लोग को बताऊंगा तो चलिये ृट्सहरीन चारा करेंगे तोस बाइक्ट तो गाइस आसानी से हम लोग जैसमें की इंजिन खोले तो पहले इसको निकालने का कोशिच करें मने निकाल लिया ठीक है अब चलो नया इनिस्टोल करेंगे तो यह वाला साइड जो है हम लोग अंदर रखेंगे और यह वाला जो लिखा हुआ है बाहर रखेंगे तो चलो इसे हम लोग बढ़ते हैं इस जगह पर ठीक है तो चलो कि अब बश तो गाइस हम लोग का हो चुकिए है अब हम लोग ग्यार बॉक्स को फिटिंग करेंगे इसी सबसे रखेंगे तो गाइस यहां मैंने निडल का पति मैंने नया लगाया है यह निडल पति अगर आप लोग को खराब रहते हैं तो इसे अभी बदल दालो बारना पूरा इंजिन आप लोग को खोलना पड़ेगा ठीक है बात में आप लोग को महुंकर नहीं मिलेगा अ कि इसी तरह से हम लोग ग्यार बॉक्स को नीचे डालेंगे और आइस्था-इस्था करके हम लोग का ग्यार्वक्स को है वह चल जाएगा बस आसानी से चल चुकी है अब यहां अभी हम लोग का बाइक ग्यार पर है और यहां लोग का सिलेक्टर है अभी न्यूटल पोजिशन हम लोग कर लेंगे तब न्यूटल पोजिशन पर रहा है ठीक है आसानी से हम लोग का सिलेक्टर जो है वो काम कर रहा है तो चलिए आप लोग देना मत भूली है तो जैसी कि हमको यह रोटेट करना है बाद में एक चीज आप लोग को दिखा देता हूं जब भी इंजिन खोले आप लोग एक पॉइंट को गौर करें यहां जो पॉइंट है और इसमें हम लोग का पॉइंट दिये गया है इस रेचर पर यह प्रेटिंग नहीं होगा है तो फिटिंग कर दिया है अब हम लोग डालेंगा जिसमें की तो विए आप लोग एक चीज गौर करें यह दोनों सब्सक्राइब को जो सेप्ट है यह कला चिमबर का सैप्ट है यह मैंगनेट चिमबर नीचे रहेगा ठीक है बस तो यहां का काम खतम अब हम लोग डालेंगे पैक इन तो गाइस यह पैक इन हमने डाल दिया है अब हम लोग चंबार फिट करेंगे चंबार दीजिए तो चंबार हम लोग का आसानी से फिटिंग हो चुकी है चले इसको घुमाते है और पूरा नाड बगेर सब फिटिंग करते हैं कि गाइस मैंने लगा दिया है और यह नाड भी टाइट कर दिया है अब चलो चलते हैं कला चंबार के साइट ठीक है यहां लोग का काम कॉंप्लिट है अब कला चंबार में हम लोग का काभी सारे काम है सबको लिप्टाना है तो सबसे पहले हम लोग डालेंगे इसमें 6 यहां बूस दिया गया है सब डालेंगे हिस अब हम भ에 डालेंगे हैं रहे उन मेंटेनस्ट करना है ठीक है लेष्द किक रैचर को पाक देना है तब हम लोग को मीमाना है एक संद तभी काम करेगा थोड़ा भी हमलोगा जो पयंट ही हो उनुसक्त और इंट हम गलत के लिए वह इस दूर करें। डिसोड आफ लोगा ब्रफ हो जाएगा ठीक है बस ऑटोमेटिक हम लोग का सेटिंग हो चुकी है अब हम लोग डालेंगे जिसमें की एक लॉक बस अब की हम लोग का सेटिंग हो चुकी है और बाइक न्यूटल पर भी है किरकिन नहीं कर रहा है अब हम लोग डाल सकते है है जो जो बदिएयों पातियों के हम लोग फोता है पूप हम लोग को देखकर लगाना है कि are अब आप लोगों कि अब आप अब आप नूडल पर है अब बाइक तेक है अब आप लोगों घुमा करें दिखाता हूं एक नंबर दो नंबर तीन नंबर चार नंबर ठीक है चार नंबर है इंजिन जब रोटेट होगा आसानी से गुमेगा तीन नंबर दो नंबर एक नंबर और नूडल पस गयार हम लोगों का कॉंप्लिट हो चुकिया है अब हम डालेंगे यहां जेवीडी बिनियम तो चलिए जेवीडी विनियम डालेंगे साउंड कॉलिटेव वह था रहाता है यह लोट गयार की मंई डाले तोय तो चालों है एक वासर डालेंगे और उसके बाद हम लोग होजिंग डाल सकते हैं उसके बाद हम लोग डालेंगे एक वासर बूस उसके बाद डालेंगे एक हम लोगा पतला वासर होगा उसके बाद होगा हम लोगा कटा वासर कि इसके बाद होगा काटिंग उसर बस अब यह हम लोग का आसानी से फेटिंग हो चुकी है अब हम लोग डालेंगे जिसमें की क्लास प्लेट जितना भी सावान बगे रहा है अब नाया डालेंगे बस अभी नहीं जा रहा है अग्या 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 बस चलो अब फिटिंग करते हैं अग्या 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 तो गाइस यहां तीन क्लास प्लेट दिया और यह इस जगह पर दिया ठीक है तो चलिए नाट लगाता हूं अग्या बइस केंज़ेंबू के आट झाल करका मुड़कर हूर झाल खाया छाया दो grow az लो उट मार्ण सय और हो लग झाल अब हम लोग डालेंगे एक क्याप डालेंगे इसके अंदर एक क्याप देरना पड़ेगा जो इंजिन लूब्रीकन करेगा अब डालेंगे वाल फिल्टर अब डालेंगे बालन्सर अब डालेंगे बालन्सर अब डालेंगे यहां एक वाइल्सिल है वाइल्सिल को हम लोग को बदलना पड़ेगा हम लोग अगर पुरानी रख दे इसमें लोग वाइल पांप से जो वाइल जाएगा क्रेंक सेप पर वह थोड़ा जैसी कि ठीक से नहीं जा पाएगा तो वाइल्सिल किड मैंने लिया है जितना भी वाइल्सिल है सब नए डालेंगे बस यहां प्याकिन नए डालेंगे अब वाइल्सिल कि अब यहां तो खाइस अभी चंबार हम लोग फीडिंग नहीं करेंगे सबसे पहले पिष्टोन फिट करेंगे उसके बाद चंबार फिट करेंगे टीक है तो गाइस बूस्ट देना जबूस्ट नहीं पूर्ण पास ना रहा है तो नए बूस्ट देना बरना अब लोग का पिश्टन जो है फीडिंग करेंगे तो आप लोगको दिकत में आसकता है तो चलिए कि अ कर दो आहां कर दो कि अब लोग के पिश्टों निंग पीटिंग करेंगे यह काटिंग है सामने रखेंगे और ऊपर रखेंगे ठीक है कि अब इसको दबा के देखेंगे और राइट साट पर इसको लेंगे इस तरह से और यह कौन साइट पर भाग रहा है यह भी देखेंगे इसको इस साइट पर लेंगे बस टॉप टूप नीचे डालेंगे कंप्रियसर वाला रिंग आप टॉप वान ऊपर देंगे कि इस पिश्टून रिंग के ओपर काफी सारे मैंने वीडियो बना के रखा है अगर आप लोग पूरा जानना चाते हैं कौन सा रिंग कौन सा कंप का है तो आप लोग को डिस्क्रिशन में लिंग मिल जाएगा और जा सकते हैं कि वाला बना को सारे मिल जा एक टूरा पना जाले जाएगा जाएगा झाले एक बडोग कि एक बड़ार कि उड़ती हैं आप लोग कि पनाओ शिछा हैं को वाला कि वाला को एक हैं। महस कई पैकिन डालें उरीं डालेंगा इसके अंदर ओरिंग होता है यह वाला वोरी नीचे डालेंगे बस चलो किट पर भी लुबिकेन करते हैं और एक लोग लगाते हैं जिसमें के हम लोग आसानी से लगा सकते हैं इसको पकड़ के रखो तो घैस पिस्टन डिंग साव्धन से आप लोगों कुं लगाना पड़ेगा जैसि कि अगर जबरति करेंगे तो आप लोग के पिस्टन दिग तूट सकता है खराब हो सकता है बहुत आसानी से साव्धन से लगाना पड़ेगा बस, वाइल दिंग को आईस्ते इस ते करके पुश्च करेंगे, ज्यादा जोन नहीं लगाएंगे, ठीक है? बस, चल चुकिया, आप हम लोग टाइम इंचेयन बरेंगे, ठीक है? टाइम इंचेयन हम लोग इनिस्ट्रल करेंगे एक रोलार होता है इसमें रोला डालेंगे अब लॉक को हम लोग जैसी की चानल लेंगे कि आज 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 और अज़िए अबस तो काईस आज फीडियो वह चुकिए है चलो अब नाट बगेरा लगाता हूँ कि चलो रोलार लगते हैं कि इसमें को वाशार होता है और यहां कटिंग नाट रेता है अभी यह सब नाट अभी टाइटने करेंगे ठीक है एक एक कर गए डाल दिया है अब हम लोग पैकिन डालेंगे अगर का हम लोग को डाल पिन लगता है एक डाल पिन इसमें दिये जाता है इस वरिंग को जिसमें के वाइल पाम से जो वाइल आया है पिश्टन के अंदर ना आ है तो पॉलिशन आएगा अगर यह आम लोग डालेंगे इस जगह पर ठीक है तो चलो डाल दिया है अब हम लोग हेड आसानी से लगा सकते हैं को डालेंगे फोड़ा अठा देंगे इसमें ज्यादा नहीं साम्धिंग जिसमें लीक ना करें आइस्ते इस्ते कुर के भरिया क्योंकि इसके अंदर अम लोग को डाल पीन है बूसे कहीं गिर जाएगा तो थोड़ा दिक्कत आ सकते हैं तो हाथ को आप लोग को जैसे कि हिलाना नहीं है के समझ दरिसे काम करना पड़ेगा और जब फिडेंग हो जाएगा तो आसानी सपीन ही जिसमें की ड difar सकते हैं इसमें एक तीर शिनरा है इसको तीर सीने को नीचे रखना है उपर नहीं बनना क्या तूट जाएगा लगाने में एक पीदल का वासर होते हैं नीचे डालेंगे और लोहों का वासर जहां मनता लगा सकते हैं तो गईस यहां दिखिए सब्सक्राइब और मैं इस इस आप से अगर रख के सीधा सीधी तो आटमेटिक पीच्टों टाप में आ जाता और कुछ भी नहीं करना पड़ेगा तो चलिया अब बागी का पॉर्सेस देखाते हैं चलिया रॉकर को हम लोग 0.8 mm पहले रखेंगे फेडिंग करने का बाद कि जिसमें के बाद में अगर हम लोगा रॉकर डीला चांस होने का चांस ही नहीं रहेगा कि बस तो रॉकर मैंने 0.8 mm रखा है अब चलिया चमबर लगाता हूं तो काईस देखिया कितना गंदा काम किया है इस तरह से स्प्डिंग हम लोग को देना नहीं चाहिए और यह पूस्टर बार हम लोग का सही है हम लोग को इस प्रिंग देना चाहिए यह वाला लोग वाला तब हम लोग का पांप काम करेंगा बना पांप काम नहीं करेंगा और हाड हो जाएगा तो समस्दारी से काम करना पड़ेगा 20 रुपे का पार्श का करन हम लोग का पूरा इंजिन का सिस्ट्रम खराब हो जाता है ठीक है कि अब सब्सेगी अब कैसी यह आशनेश काम करेंगा और यहां कम लगा को ना वह यह जो काम करना अभी कंप्रेसर लाएंगे ठीक है वो कैसे अब लोगो दिखाता हों आज जिसमें की नाट खोला है और इस पैसी अम लोग को आला या वाल जालेंगे ठीक है अभी देख़ो हम लोग का वाइल जा रहा है कि पूरा वाइल जा रहा है अब इस नाट को हम लोग घ्रकेशाव के लगा देंगे थी ऊपार हो और दालेंगे और अब आप लोग को दिखाता हूँ कंप्रेसर कासा आ रहura है अब देखिए कॉंप्रेसर हम लोगा एकदम नहीं बड़िट रहा है देखो अच्छी तरह से दिखाओ और यह हम लोगा हाड हो चुकी है और कॉंप्रेसर हम लोगा जैसे के आ चुकी है तो कॉंप्रेसर इस नाट को खोल के वाइल काम से वाइल दीचिए आटोमेटिक अगर कॉंप्रेसर नहीं आता है तो फांप हम लोगा खराब हो जाता है यह रोड यह रोड आप लोगो बदलना पड़ेगा तो फिलाल मेरा ठीक है और आचुके कोई दिक्कत नहीं तो चलिए बागी का पॉर्स आप लोगो दिखाता हूं जिसमें को वाइल लीकेज ना करें इसके लिए हम लोग वाइल शील डालेंगे जितना भी वाइल वाइल वगर वरिंग डालेंगे तो थोड़ा दूर करके देखाओ यहां देखिया इस तरह से हम लोगो देना पड़ेगा दो ओरी ओरिंग दे दिया हूं अब बाकिया ओरिंग देेंगे इस पिलेट पर पेलेट दिजए को यहाँ देखिया हैhigh यहां देखिए वाइल सिलंड़ों को पौन ना पड़ेगा यहां दो पर गर्केवाइल है आप लोग यहां भड़कर देख़ लीजे और लिए कौन सा वयल एक नहीं करेगा और यह वोरिंग को हम लोग बदना है हराल में के तुछ लिये नाइह वह लगाते हैं घुरिज लाए तोड़ा अओ और यह वाइल चेहल को रहा है थोग लेंगे आजरते से लिए प्गई गलिज लगा के आप लोग को इसको फ्थोक ना है तब ही आप लोगों का वाइल सील जो है ओरिंग जो है सही जाएगा और ओरिंग नहीं कड़ेगा और वाइल पी नहीं लिकेज करेगा आसानी से जाएगा ठीक है तो हीरो लिखा है इसको सीधा रखना है बस बस मेंगनेट दीजे बस वसर दीजे नाट दीजे बूस लगा दिया है अब हम लोग डालेंगे पैक इन कलाचेंबर फीट करेंगे बस कि यहां एक बूस होता है बस और यहां बैरिंग होता है ठीक है सब लगा दिया है चलो इसको अनेस्ट्रूल करते है है अग्टार नाट है बाला करेंच लगाओ यह वाला बोल लगाओना यार लगाओ अधर क्या लॉक्ट लगाना है है पकड़ कर अधर दो क्याप कहा है इस हो रिंग जब लगा रहा हूं सभी जगा को भर लोग को लगाना है टिक तब वाइल्श लगका वाल लेकेज नहीं करेगा यह नया वरींग है चलो लगाओ इसको इसको खोलता हूं तो गाइस इंजिन हम लोग का पूरा फिटिंग हो चुकिया देखिया पूरा फिटिंग हो चुकिया है और एकदम झाकाश करके फिटिंग हो चुकिया है तो गाइस चलिए बाइक में फिटिंग करेंगे फिटिंग करने के बाद आप लोगों से मिलता हूँ तो इस जैसे कि आप लोग देख रहा है इंजिन में ने फिटिंग कर लिया बड़ स्टार्ट करने से पहले हम लोग हम लोग पता नहीं चलता और यह ढकाना कर लगा देता हम लोग यह नहीं पता जो हेट के आंतर हम लोगों के वाइल आ रहा है कि नहीं तो चलिए बाइक को इस्टाट कीजिए चाब्यों कीजिए इस तरह हाथ देख रखो ही बाइब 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 नहीं यह जए जिए अर्थ हम चाहिए श्सक्यागे बाइब धर्थ हम जए चाहिं कि वेक लिक ट्सक्नर पाया है कस मनि恽 भंग बाइब जिए हम वेफ लिए आखे छाओ हम तो रोग एदुआ कर लिया वाइक में कोई भी पोलिचन नहीं आए और इंजिन वाइल भी हेट पर बरावरा आ रहा है आप आसानी से बाइक को जिसमें की कि कश्टोमर को डे सकते है बद ही सन И headline बनाने का वाद फ़र जिसमें ग rituals u a रखने का बाद रॉकर हम लोगों को फाइनल टाइट करना है तो चलिए एक घंड़ा बाइक को इस्टार्ट करके रख देंगे उसके बाद जैसे ही सालनसर लागा के रॉकर बगेर जैसे की जीरो पॉइंट फॉर में रख देंगे उसके बाद बाइक का तोल्ड़ आप लोग अब अब आधा को पूरा फैनल कर दिया है यह जैसे की बाइक को पूरा फैनल कर दिया अब आप लोग को पताऊंगा जिसमें खर्चा कितना है तो गैस मैंने पूरा रिस बनाया है जिसमें के सिलिंडर केट है टाइम इंचेन है वाल्प केट है वाल्चल कीट है जेवेडी पीनियम है पैकिन कीट है मेन वेरिंग है कानेटिन रोट है हेट का गाइड है क्लास प अब लग आप लोग पूशते थे जो इंजीन का चार्ज कितना लेता है ग्रोजी मैं इंजिन का काम कारेट लीता हूँ 800 मेरा चार्ज है 800 मेरा चार्ज है 800 मेरा बंटाया है अगर जैसे कि ज्वेड़ा लगता है तो कुछ पहरे में कंकर देता हूँ क्योंकि देख हम लोग मेगानिक है कुछ हम लोग को इधर उदर से निकल जाता है तो 200 रुपे हम अगर अपने हाथ से कम बगर तो कोई दिकर नहीं तो 6,440 रुपे इसका भी लुआ है और यहीं तो काइस यही दा भीडो बनाने का मसular जिसमी की आप लोगो को क्या करते इंज़ीं में कितना घ्रता है तो नियुक्तु तो थांको बेरी मच्च अल्दो बेच जूला रहिया है थांजिर भाई गुरू वीडियो चैनल करें